मम्प्स या गलसुआ एक संक्रमण बीमारी है जो वायरस के कारण होता है। केरल में ये समस्या तेजी से फैल रही है। रिपोर्ट्स की माने तो इस मामले के एक दिन में 190 केस सामने आए हैं। ये रोग चेहरे के पैरोटिड लार ग्रंथियों में सूजन पैदा करता है। ये स्थिति बेहद दर्दनाक हो सकती है। आपको बता दें कि वायरस के संपर्क में आने के दो से तीन हफ्ते बाद इसके लक्षण महसूस हो सकते हैं। वेल, इसकी भी आज पूरी तरह से चर्चा करेंगे इस वीडियो में, तो इसको एंड तक जरूर देखें। वेल हेलो एवरीवन, मैं हूं साजदा और आप देख रहे हैं herbal24. मम्प्स आजकल बहुत तेजी से फैल रहे हैं, तो आज हम इस बीमारी के लक्षण और बचाव के तरीके के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे मम्प्स वायरस के लक्षण के बारे में। कण्ठमाला यानी कि मम्प्स के सामान्य लक्षणों में बुखार, सिर दर्द, मांसपेशियों में दर्द, थकान और भूख न लगना शामिल है। इसके मुख्य लक्षणों में एक या अधिक लार ग्रंथियों यानी कि salivary glands में सूजन dikhna shamil है। खास तौर पर जबड़े के पास स्थित पैरोटिड ग्रंथियां इस सूजन के कारण निगलने या चबाने में दिक्कत हो सकती है। कुछ लोगों को अपना मुंह खोलते समय दर्द या खट्टे खाने की चीजों को खाते समय असुविधा का अनुभव हो सकता है। कुछ मामलों में कण्ठमाला से मेनिंजाइटिस, एनसेफेलाइटिस ऑर्चाइटिस यानी कि पुरुषों में अंडकोश की सूजन या ओओफोरोटिस यानी कि महिलाओं में अंडाशय की सूजन जैसी समस्याएं हो सकती हैं। अब जानते हैं कि इससे बचाव कैसे कर सकते हैं। कैसे करें बचाव? कण्ठमाला की रोकथाम के लिए वैक्सीन और अच्छी हाइजीन प्रैक्टिस करना जरूरी है। खासकर कण्ठमाला और रुबेला एमएमआर टीका कण्ठमाला की रोकथाम में ज्यादा इफेक्टिव है। इसे आमतौर पर बचपन के दौरान दो खुराक में दिया जाता है, जिससे लंबे समय तक चलने वाली इम्यूनिटी मिलती है। इसके अलावा अच्छी हाइजीन की आदतों की प्रैक्टिस करना, जैसे कि साबुन और पानी से बार-बार हाथ धोएं। संक्रमित व्यक्तियों के साथ बर्तन या पानी शेयर करने से बचें। कण्ठमाला के फैलने के जोखिम को कम करने के लिए खांसने या छींकने पर मुंह और नाक को ढकें। तो ये थी जानकारी मम्प्स के बारे में। और हाँ, अगर आपको ज़्यादा दिक्कत हो तो अपने डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करें और ऐसे ही हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन के लिए सब्सक्राइब करें herbal24.